नमस्कार दोस्तों, All Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों यहां पर हम आपके लिए लेकर आए हैं 100 gk के one liner most important questions। फटाफट रिवीजन करेंगे। मेरे हिसाब से आप लोगों में से इसमें से कम से कम 90% क्वेश्चन, मतलब 90 क्वेश्चन आपको याद होना चाहिए। यदि आपको 90 क्वेश्चन याद है तो मतलब आपकी जॉब तो 100% श्योर है। एग्जाम में आए हुए पूरे क्वेश्चन हैं। फटाफट करेंगे, बिल्कुल टाइम बर्बाद नहीं होगा। जल्दी जल्दी देख लेते हैं। 90 क्वेश्चन सही करना है 100 में से। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस लुप्तप्राय प्राणी का इकलौता प्राकृतिक वास है? तो यह है एक सींग वाले गैंडे का। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, यह कर पूरी तरह से लगाई गई इकाइयों द्वारा वहन किया जाता है और इसे पारित नहीं किया जाता है। तो यह कर कौन सा होता है? यह होता है आपका प्रत्यक्ष कर। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, निम्नलिखित में किसका प्रयोग शराब, दवाइयां और वायुयान में ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो इथाइल अल्कोहल का प्रयोग होता है शराब, दवाइयां और वायुयान में ईंधन के रूप में। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, राज्यसभा के अध्यक्ष के रूप में किसका उल्लेख किया जाता है? तो राज्यसभा का अध्यक्ष होता है उपराष्ट्रपति, याद रखिएगा। कमेंट करके बताइएगा भारत के उपराष्ट्रपति अभी फिलहाल कौन है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय का नाम क्या था? तो केडी जाधव था। केडी जाधव जी ने व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीता था, पहले भारतीय थे वो। एथिलीन क्या होता है? तो एथिलीन एक अध्रुवीय अणु होता है। बेरी बेरी रोग किसकी कमी से होने वाला रोग है? तो बेरी बेरी रोग आपका विटामिन B1 की कमी से होता है। क्लोरोफिल को किसके द्वारा सबसे पहले पृथक और नामित किया गया था? तो केवंतु और पैलेटियर के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 9 देखिए, पृथ्वी का औसत तापमान कितना है? तो पृथ्वी का औसत तापमान 16 डिग्री सेल्सियस है, जो कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण बढ़ता जा रहा है। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान किस बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है? तो यह है आपका नीलगिरी का हिस्सा, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान। नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले अमेरिकी कौन थे? तो थियोडोर रूजवेल्ट पहले अमेरिकी थे जिन्होंने नोबेल पुरस्कार को जीता था। अगला क्वेश्चन देखिए, त्वरण होता है तो त्वरण होता है बल के समानुपाती होता है त्वरण। यदि एक बर्तन में तैरती हुई बर्फ पिघलती है तो उस बर्तन में पानी का स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो यदि बर्फ पिघल रही हो तो पानी ना ऊपर जाएगा ना नीचे जाएगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए, इंटर ऑफ मेलोडीज के लेखक कौन थे? तो इनका नाम था झुम्पा लहरी जी। निम्न त्रुटियों में से किसकी कंपाइलर द्वारा पहचान की जाती है? तो लॉजिकल त्रुटियां यदि होती है तो कंपाइलर का काम है उसकी पहचान करना। हेलीकॉप्टर का आविष्कार इनमें से किसने किया है? तो सिसोस्की ने हेलीकॉप्टर का आविष्कार किया है, याद रखिएगा। लोकसभा के चुनाव के लिए पात्र होने के लिए न्यूनतम आयु कितने वर्ष होती है? तो 25 वर्ष न्यूनतम आयु होती है। भारत के संविधान का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो विधानसभा के द्वारा किया गया था, याद रखिएगा। मांग वक्र को एक पूरी तरह से प्रतिस्पर्धी फर्म का सामना कर रहा है तो वह क्या है? तो वह पूरी तरह से पूरी तरह से लोचदार है। नया रायपुर किस भारतीय राज्य की राजधानी है? तो नया रायपुर जिसका अब नाम क्या रख गया है, अटल नगर, छत्तीसगढ़ की राजधानी है। महात्मा गांधी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो गुजरात में हुआ था। भारत को फिल्म और टेलीविजन संस्था जो है भारत की कहाँ पर स्थित है? तो ये पुणे में स्थित है। बहादुर शाह का जन्म कब हुआ है? तो बहादुर शाह का जन्म 1643 ईस्वी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 24 में पूछा गया है, यदि पानी में दुर्गंध आती है तो उस पानी को क्या मिलाकर दूर किया जा सकता है? तो सक्रिय चारकोल मिलाकर आप उसको दूर कर सकते हो। कौन सा जीव कोशिका सिद्धांत अनुरूप नहीं है? तो वायरस जो है कोशिका सिद्धांत के अनुरूप नहीं है। संक्रमण धातुओं की एक विशेषता नहीं है, तो इलेक्ट्रॉन प्राप्त करने की प्रवृत्ति ये संक्रमण धातुओं में नहीं होती है। खासी जनजातियां कहाँ पाई जाती हैं? तो ये मेघालय में पाई जाती हैं। अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति का नाम क्या था? तो अमर्त्य सेन उनका नाम था। अगला क्वेश्चन देखिए, मलेरिया रोधी औषधि में किस यौगिक का उपयोग किया जाता है? तो क्लोरोक्वीन का उपयोग किया जाता है मलेरिया रोधी औषधि में। कीटों में स्थित श्वसन अंग का नाम बताइए। तो कीटों में आपका श्वास नली होती है सांस लेने के लिए। अशोक किस राजवंश के सम्राट थे? तो अशोक थे मौर्य वंश के सम्राट। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। पियानो का आविष्कार किसके द्वारा किया गया है? तो बार्टोलोमिया क्रिस्टोफोरी, इनके द्वारा पियानो का आविष्कार किया गया है। भोपाल गैस त्रासदी में गलती से मुक्त हुई जहरीली गैस का नाम क्या था? तो मिथाइल आइसोसाइनाइड उसका नाम था। अगला क्वेश्चन देखिए, किस देश ने कोयले के सर्वोत्तम भंडार हैं? तो यूएसए में कोयले के सर्वोत्तम भंडार हैं। किस मुगल सम्राट ने अपने पिता को कैद और अपने भाई को मार डाला था? तो औरंगजेब ने पिता को कैद करके भाई को मार डाला था। लोकसभा के पहले उपवक्ता कौन थे? तो एस अनंत शयनम अयंगर जी थे पहले उपवक्ता। अनअटैचेबल पुस्तक को किसने लिखा है? तो अनअटैचेबल पुस्तक है आपकी मुल्क राज आनंद द्वारा लिखी हुई। ध्वनि की तीव्रता की ऐसा इकाई क्या है? तो ध्वनि की तीव्रता की ऐसा इकाई वाट प्रति वर्ग मीटर है। 40वें क्वेश्चन देखिए, ओजोन छिद्र किसके रसायनों के कारण होते हैं? तो ओजोन छिद्र जो है आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसको आप CFC कहते हैं। पूर्ण प्रतियोगिता में एक फर्म अधिकतम लाभपति है, तो उत्पादन को इस तरह से स्थापित करना ताकि कीमत सीमांत लागत के बराबर हो जाए, इसमें आपको पूर्ण प्रतियोगिता में एक फर्म अधिक लाभपति हो जाएगा। एक कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट द्वारा सीधे संचालित किए जाने वाले निर्देशन का एक सेट क्या है? तो उसको बोलते हैं मशीन लैंग्वेज। अगला क्वेश्चन देखिए, शुक्र ग्रह डैश ग्रह है, तो शुक्र ग्रह दूसरे नंबर का ग्रह है। आपको कमेंट करके बताना है कि शुक्र ग्रह जो है सूर्य की परिक्रमा कितने दिनों में करता है और बुध ग्रह सूर्य की परिक्रमा कितने दिनों में करता है। भारत में दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है? तो पद्म विभूषण दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। किस दवा का एक दाह विरोधी दवा के रूप में इस्तेमाल किया जाता है? तो प्रेडनिसोन सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, झींगे किस परिवार में होते हैं? तो ये ये रहते हैं क्रस्टेशियन परिवार के हिस्सा है झींगे। किस स्मारक से गौतम बुद्ध ने दुनिया के लिए बौद्ध धर्म के अपने दिव्य ज्ञान का प्रचार किया है? तो महाबोधि मंदिर समूह से। अष्टक अंग प्रणाली का आधार क्या है? तो अष्टक अंग प्रणाली में टोटल 8 आधार हैं। माइक्रो अर्थशास्त्र का संबंध किससे है? तो ये मांग की तरह एक ही आर्थिक चर का निर्णय लेना, ये माइक्रो अर्थशास्त्र से संबंधित है। ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? डिब्रूगढ़ जो है ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है। मूसा पेरियाडिस किस पौधे का वैज्ञानिक नाम है? तो केले का नाम है मूसा पेरियाडिस। किस पदार्थ को मिलाने से कांच का रंग नीला हो जाता है? तो कोबाल्ट ऑक्साइड को मिलाएंगे तो कांच का रंग नीला हो जाएगा। घूर्णन गति के दो प्रकार कौन से हैं? तो घूर्णन गति के दो प्रकार स्पिन और कक्षीय गति होती है। लोकसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों के लिए आरक्षित हैं? तो टोटल 131 सीटें। बड़ी शब्द जो है, बड़ी शब्द किस खेल के साथ संबंधित है? तो ये गोल्फ के साथ संबंधित है। ऑल अबाउट वुमन पुस्तक की लेखिका कौन है? तो ये है तस्लीमा नसरीन। विटामिन ए को किस नाम से जाना जाता है? तो रेटिनॉल के नाम से जाना जाता है। मकड़ियाँ प्राणी वर्गीकरण के किस वर्ग में आती है? तो ये एरेक्डिनस वर्ग में आती है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में किसका गलनांक सबसे कम होता है? तो ब्रोमीन का गलनांक सबसे कम होता है। ईथेन गैस का स्वाद थोड़ा होता है कैसा? तो ईथेन मीठी होती है। तराइन का युद्ध पृथ्वीराज चौहान और किसके बीच में लड़ा गया? तो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान। The broken wing नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो सरोजिनी नायडू की यह पुस्तक है। इसरो ने भारत के पहले उपग्रह का निर्माण किया जिसे किस रूप में जाना जाता है? तो आर्यभट्ट बोला जाता है। इसरो कहाँ पर है? कमेंट करके बताइए। इसरो किस राज्य में है? और इसरो का फुल फॉर्म यदि आपको पता है तो कमेंट करिए। संगमरमर डैश की एक कायांतरित चट्टान है, तो चूने पत्थर की कायांतरित चट्टान है। द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ? तो 1939 में शुरू हुआ। अपूर्वी चंदेला किससे संबंधित है? तो निशानेबाजी से संबंधित है। कंप्यूटर विज्ञान में रोम का विस्तारित रूप क्या है? तो रीड ओनली मेमोरी, सभी को पता है। कुछ जड़ें जिन्हें डैश कहा जाता है, तो कुछ जड़ें डैश कहा जाता है, वे मूल के अलावा किसी एनी अंग उत्पन्न करती हैं, तो आकस्मिक जड़ें कहा जाता है। मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये असम में स्थित है। अनुवांशिकता की बुनियादी इकाई क्या है? तो जीन को अनुवांशिकता की बुनियादी इकाई कहा जाता है। अंग्रेजी किस राज्य की शासकीय भाषा है? तो मेघालय की भाषा है अंग्रेजी। एसिटिक एसिड को क्या कहा जाता है? तो सिरका कहा जाता है एसिटिक एसिड को। चुकंदर पौधे का कौन सा भाग है? तो ये मुख्य जड़ है चुकंदर। हाइपर टेक्स्ट का आविष्कार किसने किया था? तो टेड नेल्सन ने किया था। अर्जेंटीना की राजधानी क्या है? तो ब्यूनस आयर्स अर्जेंटीना की राजधानी है। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो ये 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। यदि गति करते हुए घूर्णन की धुरी वास्तु में से होकर नहीं गुजरती तो उस गति को क्या कहा जाता है? तो उसको कक्षीय गति कहा जाता है। कर्नाटक की संसदीय सीटों की संख्या कितनी है? तो कर्नाटक की संसदीय सीट टोटल 28 है। The jungle book किसने लिखी थी? तो रुडयार्ड किपलिंग ने लिखी थी the jungle book. England का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो इंग्लैंड का राष्ट्रीय खेल क्रिकेट है। येलो नदी निम्नलिखित में से किस देश से गुजरती है? तो येलो नदी चीन से होकर गुजरती है। एक ही मुद्रा की आपूर्ति पर यदि सरकार ने करों की कई दर कम कर दी तो निम्न में से कौन सा सत्य है? तो यहाँ पर सत्य होगा प्रायोज्य आय में निश्चित रूप से वृद्धि होगी। आमों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस रसायन का इस्तेमाल किया जाता है? तो कैल्शियम कार्बाइड का इस्तेमाल किया जाता है। एक विश्व विरासत स्थल एक सीमा चिन्ह होता है जिसे आधिकारिक तौर पर किसके द्वारा स्वीकार किया जाता है? तो यूनिसेफ के द्वारा स्वीकार किया जाता है। रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार किसके लिए मिला था? तो साहित्य के लिए मिला था। किस दवा का उच्च रक्तचाप के इलाज के लिए प्रयोग होता है? तो हाइड्रोलेजिन का प्रयोग होता है। नूरजहां किस मुगल सम्राट की पत्नी थी? तो नूरजहां जो है यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपकी जहांगीर की पत्नी थी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये रहा। तराइन का युद्ध कब हुआ था? तो 1191 में तराइन का युद्ध हुआ था। फेफड़े के प्राथमिक अंग कौन से हैं? तो श्वसन। किसी परमाणु के उच्चतम ऊर्जा स्तर में स्थिति इलेक्ट्रॉनों को क्या कहा जाता है? तो संयोजकता इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। किस राज्य में मैंग्रोव का सबसे अधिक क्षेत्र है? तो पश्चिम बंगाल में मैंग्रोव सबसे अधिक है। अंतरिक्ष जाने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो मेजर यूरी गागरिन। माचिस की तीलियों में क्या होता है? तो माचिस की तीलियों में आपका फास्फोरस होता है। एक वस्तु उस समय स्थिर संतुलन में रहती है जब वह विराम की स्थिति में होती है। संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश कौन सा था? तो यूएसए था। वर्ष 1749 में तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। 1 जीबी कितने केबी के बराबर होता है? तो 1024। उसके बाद पूछा गया है आपसे वह रानी जिसका नाम ब्लडी मैरी था, तो उनका नाम था मैरी प्रथम। और ये रहा आज का आपका आखिरी क्वेश्चन, भारत में कुल राज्यों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर 28 सही आंसर हो जाएगा। कमेंट करके बताइए भारत में केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं और कौन से दो केंद्र शासित प्रदेशों को आपस में मिला दिया गया है। कमेंट करके बताइए 100 क्वेश्चन में से क्या 90 सही गए आपके? यदि सही गए तो जो क्वेश्चन उन्होंने पूछा उसका आंसर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।